आज अगर आपको अपना बिजनस प्रमोट करना है तो उसके लिए सबसे बेस्ट जो माध्यम है वो है डिजिटल प्लेट्फॉर्म जी हाँ आप अगर अपने प्रॉडर्ट की प्रमोशन या बिजनस की प्रमोशन डिजिटल प्रासेस के जरीए करेंगे तो आपको उसका रिजल्ट बहुत बहुत बहुतर मिलेगा नमश्कार दोस्तों मैं स्रेंद कुसाहिए आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटी चैनल डॉटेट इन सूट्स में और आज की इस वीडियो में आज स्वार से डिजिटल मार्केटर के लिए तीन ऐसे ग्राफिक डिजाइनर एई टूल्स के बारे में हम बात कर करेंगे जहां पर कि अगर आपको अपने मार्केटिंग के लिए अपने प्राफिक की ज़रुत आपको रहती रहती है क्योंकि आपने बिना ग्राफिक्स के आप अपनी पर्मोशन को नहीं कर सकते और वहां पर अगर आपने ग्राफिक डिजाइनर नहीं सीखी है तो आपको ये टीनो टूल काफी हेल्प करेंगे आपको ग्राफिक्स बनाने में तो वीडियो को ला सक देखो और जानो कि ये कौन से तीन ऐसे आर्टिफिशल इंटिलिजेंस के टूल हैं जिनके जरीए आप अपने लिए किसी भी टाइप की ग्राफिक्स मिन्टों में बना सकते हैं और ग्राफिक बनाना नहीं आता है कोई प्रॉब्लम नहीं है आज के टाइम में आपके पास में AI है तो AI के तीन ऐसे टूल के बारे में हमें आपे जानेंगे जो आपकी काफी help करेंगे आपके लिए ग्राफिक डिसाइन बनाने के लिए जिनको क्या आप social media में या किसी भी digital platform में आप यूज कर सकते हो तो वीडियो को आप लास तक देखिए और जाने कि कौन से तीन ऐसे useful AI टूल आपको बता रहे हैं नमबर वन AI टूल की तरफ जो है आपके लिए Canva जी हाँ आपने Canva के बारे में बिल्कुल सुना होगा क्योंकि जादतर लोग Canva के बारे में जानते हैं और Canva के जरीए graphics बनाते हैं तो एक टाइम पर आपको Canva का जो paid version है, pro version है उसको लेना होता है और उसके बाद ही आप अपने लिए जो है अच्छी graphics बना सकते हो लेकिन यहाँ पर अगर आप free में start करना चाते हो तो आप Canva के free version से भी आप graphic बना सकते हो लेकिन इसके बाद के जो दो tool में आपको बताने वाला हूँ, वो completely free है और Canva के जैसे ही काम करते हैं तो number one tool था आपके लिए Canva, आप अगर free में चाते हैं तो आप कुछ हट तक की graphics आप Canva के जरीए बना सकते हैं लेकिन आप चाते हैं हर त्रकी graphics आप बना सकें तो number two जो tool है आपके लिए उसको आप access करो और उसके जरीए आप बनाईए number two जो tool है आपके लिए वो है Microsoft का designer जी हाँ, Microsoft ने अब graphics designing में भी अपना सिक्का जमाने के लिए अपना पहला AI tool जो है वो बना दिया है और ये अभी Microsoft ने free में दिया हुआ है इसकी आप complete feature free में use कर सकते हो अभी Microsoft ने इसके लिए कोई भी charge नहीं किया है तो best मौका है कि आपको अगर अपने लिए किसी भी type की graphics बनानी है तो आप Microsoft designer के अंदर जाके अपना account create करें और वहाँ पे आप हर type की graphics आप चाहे तो AI से बनवा सकते हैं या आप उनको edit करके अपनी graphics अपने लिए ready कर सकते हैं तो अभी ये पूरा का पूरा free है आप simply google पे जाओ वहाँ पे Microsoft designer type करो देखे पहला link आपको मिलेगा उसको इंटर करते ही आप पहुँचेंगे Microsoft designer के interface के उपर और वहाँ पे आप अपना account create करने के बाद आप इसके अंदर दी जाने वाली हर trackie की services को आप use कर सकते हैं और ये अभी आपके लिए completely free है तो best मौका है digital marketer हो और graphic designer की आपको अकसर जरुरत पढ़ती है तो यहाँ पे ये वाला tool आपकी काफी help करेगा जिसके लिए अभी आपको कुछ भी पे नहीं करना है नमबर थ्री tool है हमारे पास में Adobe जी हाँ Adobe का express आप जानते ही होंगे Adobe graphic designer की number one company है और जितने भी graphics के बड़े बड़े software है चाहे आप Adobe administrator के बात करें आप Photoshop की बात करें इस आपके graphic में number one जो tool है या number one जो software बनाए है वो Adobe के ही है तो Adobe ने एक ऐसा feature दे रखा है जहाँ पे Adobe का express ये completely एक आपके लिए AI tool है और यहाँ पे जाके आप similar जैसे Canva और Microsoft के अंदर आप अपने लिए graphics बना सकते हो उसी type की graphics आप जो है Adobe के express के जरिए भी बना सकते हो और यहाँ पे भी आप Adobe के express AI की help से भी आप graphic बनवा सकते हो किसी भी type की image collection करा सकते हो और आपको अगर free copyright images चाहिए तो आप खुद AI के अंदर अपने image की पूरी description डालके आप उससे खुद AI image generate कराके उस type की images को अपनी marketing के लिए भी यूज कर सकते हो तो number three जो tool है वो है Adobe का Adobe Express ये भी आपके लिए free है और आप इसका यूज जो है बड़े अच्छे से कर सकते हैं अपने लिए graphics बनाने के लिए तो digital marketer की बहुत बड़ी tension जो है वो आज की rate में खतम होगे क्योंकि अकसर हर किसी digital marketer को अपने product promotion के लिए या अपनी marketing के लिए अपने campaign के लिए graphics की जरुद पढ़ती ही पढ़ती है और अकसर digital marketer को graphic designing नहीं आती है तो आप इसके लिए उनको completely graphic designer के उपर depend होना होता है और उसके लिए उनको extra pay करना पड़ता है तो यहाँ पे आप simply इन Tino AI tool की help से अब अपने लिए खुद graphic फैयार कर सकते हो और उन graphics का यूज करके अपनी marketing में उनका यूज अच्छे से कर सकते हो तो I hope ये video आपके लिए काफी helpful और आपको पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे like जरूर कीजेगा और आप जो है comment box में भी अगर आपके पास इससे अगर another कोई tool है तो उनके बारे में भी आप हमें जरूर बताएगा comment box में कि आप कौन सा AI tool या graphic designer में कौन सा tool य पूज करते हो जिसके जरीए आप best graphic बना सकते हो तो चले दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में फिर आपसे मलागात होगी तब तक कि लिए जय हिन जय भारत